है बच्चों party, welcome to SSP and yes, स्वागत है आप लोगों का express revision सीरीज के अंदर, जहां पर हम एक चैप्टर को 15 मिनट के अंदर रिवाइज कर रहे हैं। This video will help you a lot. अगर आपने मेरे दबंग सीरीज के लेक्चर्स देखे हैं, चाणक्य के लेक्चर्स देखे हैं, तो उन्हें देखने के बाद इन वीडियोस को जरूर देखें, इससे आपका रिवीजन बहुत बूस्ट होगा एंड आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बहुत आगे जाएगा। तो इसे जरूर देखें। इनका जो इससे पहले का चैप्टर है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है बच्चा, उसको क्लिक कर लो तो आपको चैप्टर 1 2 3 भी मिल जाएगा। And this is chapter number 4, पूरा 13 मिनट में, 15 मिनट में हम कवर करेंगे। सो बने रहना बच्चा इस वीडियो के अंदर। साथ ही साथ आप अगर हमारे कंप्लीट लाइव बैच को ज्वाइन करना चाहते हो जहां मिनिमम स्टूडेंट्स होते हैं बच्चा, so do not forget to download class 24, because यहीं पर आपके जेई और नीट और बोर्ड्स की प्रिपरेशन बाबा एसएसपी के साथ मिल जाएगा। लाइव क्लासेस, सैंपल पेपर, एक शानदार स्टडी मटेरियल जिसको करने के बाद कॉन्फिडेंस आपका आगे भी जाएगा और आप अपनी एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स लेकर के आएंगे। मेरे इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए ऐप डाउनलोड कर लीजिए क्लास 24, या आप इस नंबर पर संपर्क डायरेक्ट साध सकते हैं एंड टीम से आप कनेक्ट कर सकते हैं। आइए बच्चा शुरुआत करते हैं। देखिए चैप्टर सबसे पहले अगर हमें पढ़ना है ना तो हमें चैप्टर की आत्मा को समझना पड़ेगा। चैप्टर की आत्मा का मतलब क्या है कि इस चैप्टर में वाकई में है क्या, ठीक है। तो यहां पर है सबसे पहले कि यार देखो चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड के आसपास चार्ज होता है। अगर चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड में उसके ऊपर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होगा तो फोर्स लगा तो डिस्प्लेसमेंट होगा तो वर्क, तो यही तुम्हारा पोटेंशियल था, पोटेंशियल एनर्जी था। फिर यही आपके चार्ज अगर मोशन करने लगे थे तो करंट था। ये चैप्टर 1 2 3 था। लेकिन चैप्टर 4 में यह है कि कोई भी वायर अगर करंट प्रोड्यूस करता है तो उसके आसपास ना मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है ओपन वायर में। ये सबसे पहला ऑब्जर्वेशन था। इस पूरे चैप्टर की आत्मा यही है कि बच्चा कहीं पर भी करंट कैरिंग वायर दिखाई दे तो समझ जाइए कि वहां पर उसके आसपास में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होने वाला है, डेफिनेटली होने वाला है। तो ये ऑस्टर्ड का एक्सपेरिमेंट था बच्चा जो आपने अभी अभी सुना, इन्हें याद रखो because यहीं से आप पूरे चैप्टर को समझ पाएंगे। नेक्स्ट आता है बच्चा कि किसी भी चार्ज पार्टिकल को अगर मैग्नेटिक फील्ड में चलाया जाए तो उसके ऊपर मैग्नेट का फोर्स लगता है, जिसका फॉर्मूला होता है क्यू वी क्रॉस बी। और अगर वो इलेक्ट्रिक फील्ड में है तो उसके ऊपर फोर्स का फॉर्मूला लगता है F is equal to Q into E। और अगर हम दोनों को कंबाइन कर दें तो जो टोटल फोर्स होगा वो हो जाएगा F is equal to Q E plus Q V cross B। Q को कॉमन करिएगा तो E plus V cross B हो जाएगा। यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे गए हैं कि depends on Q V B। अगर V बराबर आपका जीरो है तो रेस्ट मोड हो गया, आपका मैग्नेटिक फोर्स जीरो हो गया। In the direction of a plane perpendicular to V and B आपका सबसे ज्यादा फोर्स होगा और वो आपका सेंट्रीपेटल फोर्स के बराबर होगा और वहीं पर पार्टिकल सर्कुलर मोशन करेगा। ये हमने पूरे डेप्थ में आपको एक्सप्लेन करा हुआ है, यहां फटाफट रिवाइज कर रहे हैं, करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका डेरिवेशन एग्जाम में बन सकता है बच्चा कि अगर एक चार्ज पार्टिकल है किसी कंडक्टर के अंदर और कंडक्टर किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव कर रहा है तो उसके ऊपर कितना फोर्स लगेगा, जरा ध्यान से देखिए। सबसे पहले एक चार्ज को पकड़ा, इसके ऊपर लगने वाला फोर्स का formula F is equal to Q V cross B है। अगर इसके अंदर टोटल एन पार्टिकल्स हैं तो हम उसको कैसे निकालेंगे, नंबर डेंसिटी से। Number density is equal to क्या होता है, capital N by V, that is number upon volume. Capital N को सब्जेक्ट बनाया, एन इंटू we हो गया। और अब जैसे ही हम इस कैपिटल एन को यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें नेट फोर्स ऑन कंडक्टर मिल जाएगा। ये देखिए, ये जो आपका स्मॉल एन इंटू क्यू है ये आपके एन की जगह पर आया, साथ ही साथ एरिया एज it is है। एंड बच्चा लोग आपका जो क्यू वी क्रॉस बी है, यहां पर देखिए क्या फॉर्मूला सेट होगा। देखिए बच्चा ध्यान से, यहां पर क्या फॉर्मूला सेट होगा, तो small N Q and then V D, it's, it is like N E V D, that is current density, जो कि आपने चैप्टर थ्री में पढ़ा था करंट इलेक्ट्रिसिटी में। तो अब देखिए ये आपका हो गया जे इंटू ए, यानी जे बराबर में आई अपॉन में A, so I is equal to J into A, तो इसके जगह पर आ गया current, that's it. F is equal to I L cross B, जिसे मैं कहता था सांप कहाँ रहता है, बिल में। तो कभी भी कोई भी एक वायर है उसमें से करंट चल रही है बच्चा और वो किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखा है तो उसके ऊपर फोर्स का फॉर्मूला लगता है I L cross B. This is the very important derivation in your text book. आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट अब आपके सामने रखने जा रहा हूं बच्चा, गारंटेड एमसीक्यू यहां से आ सकता है। अगर कोई भी चार्ज पार्टिकल किसी मैग्नेटिक फील्ड में 90 डिग्री पर एंट्री मारता है बच्चा तो उसका पाथ सर्कुलर पाथ हो जाता है। यहां पर आपका मैग्नेटिक फोर्स जो होता है आपका वो सेंट्रीपेटल फोर्स के बराबर होता है, यानी कि Q V B sine 90 is equal to M V square by R. तो ये साइन 90 की वैल्यू वन, तो रेडियस मिल गया। अच्छा, वी बराबर होता है बच्चा लोग आर ओमेगा, तो आर से आर कटा तो आपके पास में ओमेगा आ गया, जिसे हम एंगुलर फ्रीक्वेंसी या एंगुलर वेलोसिटी भी कहते हैं। ओमेगा का formula two pi by T है, तो यहां से आपको टाइम पीरियड निकल गया। अब एक सवाल आ सकता है इंपॉर्टेंट कि अगर आर बढ़ रहा है वेलोसिटी भी बढ़ेगी, टी एफ और ओमेगा आपका कांस्टेंट रहेगा। स्पीड कांस्टेंट होता है बट वेलोसिटी हमेशा चेंज होती है because velocity direction है ना, तो सर्कल में घूमेगा तो वेलोसिटी चेंज हो रही है because direction change हो रहा है। Then kinetic energy constant होता है बेटा क्योंकि हाफ एम वी स्क्वायर होता है, स्पीड कांस्टेंट है। अच्छा, अगर काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है तो वर्क डन कितना हो गया, जीरो हो गया, एंड फोर्स आपके डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर होता है, इसलिए भी आपका डब्ल्यू जो है यहाँ पर जीरो है। इन्हें ध्यान से देख लो बच्चा, और ये जो कुछ भी मेरा हैंड रिटन नोट्स है ना ये मैं टेलीग्राम में भी डाल देता हूँ बच्चा, तो जैसे ही ये चैप्टर खत्म होगा तो टेलीग्राम में भी बहुत सारे विद्यार्थी जुड़े हैं, आप जुड़ना मत भूलना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑफिशियल एसएसपी 60,000 स्टूडेंट्स है, एंड ये हमारे ऐप पर भी मौजूद है, तो ऐप को भी चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपका बायो सावर्ट लॉ लिखने के लिए आया है बोर्ड एग्जामिनेशन में सीबीएसई में, जरा ध्यान से देखिए। एक वायर बनाइए, करंट कैरिंग वायर हो गया, छोटा सा एलिमेंट ले लीजिए आईडीएल, और यहाँ से आर जितने डिस्टेंस पर पी पॉइंट पर एंगल थीटा है, हमें मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड का जो फॉर्मूला होता है बायो सावर्ट लॉ के हिसाब से mu naught IDL cross R cap upon four pi R square होता है। When you remove that cross you will see there is sine theta, R cap will be vector upon magnitude, this become R cube, ऊपर वाले आर से कटेगा तो यही आंसर आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, बताना है कि म्यू नॉट क्या है, आईडीएल क्या है एंड are क्या है। ठीक है, म्यू नॉट है आपकी परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, इसकी वैल्यू है four pi ten to minus seven, unit के साथ जरूर लिखें टेस्ला मीटर अपॉन एम्पियर, और आईडीएल आपका क्या है, करंट एलिमेंट। इतना लिखने का दो में से दो मार्क्स मिलेगा।
ये क्वेश्चन भी बोर्ड एग्जामिनेशन के अंदर आ चुका है बच्चा, and it is always coming from derivation, derivation से आता है ये। तो करंट कैरिंग रिंग बनाइए, सेंटर से जितने डिस्टेंस पर यहाँ पर एक पॉइंट है जिस पर हमें मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना है, ये एलिमेंट आईडीएल, इससे जो मैग्नेटिक फील्ड बनी वो ये रही। अच्छा, ये एंगल अगर आपका थीटा है तो ये देखिए ये पूरा का पूरा जो है इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, ये वाला एंगल भी आपका थीटा हो जाएगा। How can I say that, because ये आपका थीटा है, ये आपका 90 है, ये आप लोगों का 90 माइनस थीटा हुआ, क्योंकि ये पूरा 90 बच्चा तो ये थीटा हुआ, थीटा की तरफ हो गया कॉस, अगेंस्ट में हो गया साइन। अगर नीचे वाले एलिमेंट से लूंगा तो उसी तरीके से नीचे की तरफ होगा कॉस और यहाँ पर होगा sine. You can see that cos cos दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, they are cancelling the effect of each other. हमें बचता है रिजल्टेंट सिर्फ राइट साइड में ही, तो dB sine theta, dB sine theta ऐसे सारे सम करेंगे तो हमें ओवरऑल मैग्नेटिक फील्ड मिल जाएगी बच्चा। तो ये देखिए सबसे पहले तो जो 90 डिग्री है यहाँ पर, इसके वजह से यहाँ पर, तो यहाँ पर साइन थीटा आता है, mu naught I dl sine theta, theta 90 है तो वो चला गया अपॉन में 4 पाई आर स्क्वायर। अब हमारे जो कंपोनेंट बचा हुआ नेट मैग्नेटिक फील्ड वो तो सिर्फ एक्स डायरेक्शन का ही है, तो इंटीग्रेशन डीबी एक्स वैल्यू रखा, डीबी साइन थीटा, डीबी के जगह पर ये वाली वैल्यू रखी। <coughs> सॉरी बच्चा लोग, अच्छा सॉरी खांसी भी परेशान कर रही है, कोई बात नहीं। तो साइन थीटा क्या होगा, तो साइन थीटा हो जाएगा फ्रंट अपॉन में दिस हाइपोटेनियस, ये देखिए वैल्यू रखा, और ये आर स्क्वायर आपका है क्या, तो ये वाला डिस्टेंस है, आर का स्क्वायर इसका स्क्वायर करेंगे तो R square plus x square ही होगा। सो इसका R square plus x square, इसका power one upon two, that becomes three by two. तो ये आपका आंसर आ गया। इसे अच्छे से याद करिए, ये डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope आपने मेरा दबंग बैच या चाणक्य बैच का फ्री, अ, जो बैच है वो आपने जरूर देखा है, राइट। आगे बढ़ते हैं बच्चा, दो मार्क्स में ही थ्योरी लिखने के लिए आती है बच्चा इस चैप्टर से, एम्पियर सर्किटल लॉ। एक क्लोज लूप बनाइए, एरो बनाइए, करंट ले लीजिए I one और आई टू, क्रॉस का मतलब अंदर की तरफ ऐसे जा रहा है और इसका मतलब बाहर की तरफ जा रहा है। अपना हाथ इस तरीके से चलाओ। अब आप देखो, आप अगर इस तरीके से चला रहे हो तो थंब के डायरेक्शन में कौन सा है, आई टू, तो आई टू आपका पॉजिटिव होगा और I one आपका नेगेटिव होगा। इसे आप कैसे लिखेंगे, integration of linear magnetic field is always equal to product of permeability of free space and algebraic sum of current passing through this close loop. दो मार्क्स का सवाल। The solenoid just like the Undertaker, सिर्फ नाम है, डेरिवेशन नहीं है, और सिर्फ फॉर्मूला याद रखो। सोलेनॉइड क्या है, तो इस तरीके से वायर लपेटा जाता है, एक तरफ आपका मैग्नेटिक फील्ड जो है करंट, अ, इस तरीके से सेट है, ऐसे टर्न लेगा बच्चा तो बाहर की तरफ आएगा और फिर ऐसे अंदर की तरफ जाएगा। तो mu naught small N I formula होता है, where small N is what, that is capital N upon में L. This is the very important formula related to solenoid. अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख रहे हैं बाबू, तो ये इस चैप्टर का द मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। क्या है, रेक्टेंगुलर करंट कैरिंग लूप पे टॉर्क। तो हमें ये क्या, कैसे सबसे पहले डायग्राम समझना है। नॉर्थ और साउथ वाला एक मैग्नेट है, इसमें इस तरीके का एक रेक्टेंगुलर लूप है जो बैटरी के वोल्टेज के साथ कनेक्टेड है। अब आप देखिए इसकी चार भुजाएं हैं, ये, ये, ये और ये। इसमें से इसको आप क्या मान लेते हैं, बी, और इसको आप क्या मान लेते हैं, आपका एल मान लेते हैं। बट ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है बच्चा कि इस वाले पोर्शन और इस वाले पोर्शन पर ही फोर्स लगता है, इस पर और इस पर नहीं लगता। उसका रीजन है कि ये जो सेगमेंट है आईडीएल साइन थीटा के हिसाब से, mu naught IDL sine theta के हिसाब से थीटा या तो जीरो डिग्री होगा, यहां पर तो खैर लेंथ इस मैग्नेटिक फील्ड इधर है, इसका लेंथ इधर है तो 180 है, और यहां पर देखिए क्या है, इन द डायरेक्शन ही है, तो ये पोर्शन में थीटा आपका जीरो है, ये पोर्शन में थीटा 180 है, but sine zero and sine 180 my dear friends you all know that that become zero, तो there will be no force. यहाँ लिखा भी है मैंने, कहीं लिखा है, ये रहा, कहीं पर फोर्स नहीं लग रहा है। फोर्स आपको सिर्फ इस पर और इस पर लगता है, नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ लगता है, जिससे ये लूप ऐसे नीचे की तरफ चली जाएगी। तो ये देखिए कितना लगेगा, I L B sine 90, तो ये आपका आ गया। अब इसका नेक्स्ट डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा। तो जैसे ही इसके ऊपर फोर्स लगा, ये लूप ऐसे हो गई, ये देखिए ऐसे हो गई, तो इस पर फोर्स लग रहा है I L B, इस पर फोर्स लग रहा है I L B. हम ये इलेवेंथ क्लास की थोड़ी बेसिक फिजिक्स तो जानते ही होंगे कि दो फोर्स का मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए, जो कि सेम है, उनके बीच में एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस होना चाहिए ये वाला, तो ये बॉडी को घुमाता है। अब हमें ये निकालने के लिए दिख रहा है कि ये एरिया वेक्टर यहाँ थीटा एंगल बना रहा है, तो ये 90 माइनस थीटा हुआ, ये पूरा बी था तो ये बन गया बी बाई टू, ये भी आपका बच्चा पार्टी क्या बन गया B by two. So this becomes what, B by two cos 90 minus theta, that is b by 2 sin theta. Similarly, this one is also b by 2 sin theta. So force into perpendicular distance is nothing but that is torque. तो टॉर्क हो गया आपका force into this perpendicular distance, जहां पर लेंथ इनटू ब्रेथ आपका क्या बन जाएगा बच्चा, एरिया। अगर टोटल एन टर्न से मैं मल्टीप्लाई करूं तो टॉर्क का फॉर्मूला ये आया। एन आई ए को हम मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कहते हैं, साइन थीटा को हम हटाएंगे तो एम क्रॉस बी हो जाएगा। Very important derivation. Moving coil galvanometer explain करने के लिए बहुत बार आता है। सबसे पहले डायग्राम बनाइएगा एन और एस, इसके अंदर सॉफ्ट आयरन कोर है वो लिखिएगा। फिर किसी भी सिचुएशन में जब इसकी कॉइल में से करंट पास आउट होती है तो टॉर्क लगता है, that is N I A B sine theta. और हर सिचुएशन में आपका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट और थीटा के बीच में एंगल 90 डिग्री रहता है। How can I see that? Because this is the direction of magnetic field और area is always perpendicular. You can see that area और मैग्नेटिक फील्ड लूप कैसा भी घूमे, सुई कैसा भी घूमे, the angle is always 90 degree. So maximum torque लग जाता है बच्चा। और एक होती है रीस्टोरिंग टॉर्क, जो इस स्प्रिंग को वापस अपने मेन पोजीशन में लेकर आती है, जिसका फॉर्मूला है के इंटू फाइव। हमें इन दोनों को कंपेयर करना है बच्चा, इक्वेशन आ जाएगा। फाइव बाई आई को कहते हैं current sensitivity and phi by V को कहते हैं बच्चा, सिंपल are से मल्टीप्लाई कर दीजिए, this will become voltage. So phi by V that becomes voltage sensitivity and phi by I that becomes current sensitivity, right? ये आता ही आता है एग्जाम के अंदर, बहुत बार आ चुका है। Okay, the next two very important point is galvanometer as an ammeter and galvanometer as a voltmeter. जब भी हम एमीटर की बात करेंगे तो गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में गैल्वेनोमीटर के रेजिस्टेंस से भी कम अमाउंट का रेजिस्टेंस यूज करिए। देखिए तो इसे हम शंट कहते हैं। यहां से चलने वाली जो मेन करंट है बच्चा वो इसमें से पास आउट होगा, that is IG, और यहां से पास आउट होगा शंट में से, इसलिए हमने कहा I S, क्योंकि दोनों का वोल्टेज सेम है। I R I R because both are in parallel, so we have written like that. हमने यहां से एस को सब्जेक्ट बनाया तो ये आ गया आपका I G into G upon I S. I S है क्या? आई माइनस आई जी, खत्म, शंट की वैल्यू आ गई। और अगर मैं जैसे इस वोल्टमीटर को, गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट करना चाहता हूं बच्चा, तो हमें गैल्वेनोमीटर के साथ सीरीज में एक रेजिस्टेंस लगाना है। दोनों को ध्यान से याद रखिए, आपको हमारा जो मेन लेक्चर्स है उसमें आपने पूरा डिटेल में पढ़ा है, हम रिवीजन यहाँ कर रहे हैं। तो रिवीजन का मतलब ये होगा बच्चा कि ये नहीं कि अगर आप सिर्फ यही देखेंगे तो हो जाएगा। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप पहले हमारे लेक्चर्स को जरूर कंप्लीट करके आए। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज आप ये देखोगे तो आपको डेप्थ में जाना भी बहुत पड़ेगा। पहली बार ये वीडियो काम नहीं आएगी, वीडियो काम आएगी एग्जाम के कुछ दिन पहले और अभी प्री बोर्ड के कुछ दिन पहले। This will help you a lot, but कब? जब आप पहले से अच्छे से लेक्चर्स को कंप्लीट किए हैं। तो देखिए यहाँ पर पैरेलल में शंट है, लेकिन यहाँ पर क्या है, सीरीज में है, काम ही इसका कुछ इस तरीके का है। और इसका जो ओवरऑल वोल्टेज मैं निकालना चाहूँ तो आई जी इंटू जी और आई जी इंटू आर एस हो गया, बिकॉज ये दोनों सीरीज में बच्चा, I R and then I R, correct. तो यहाँ से आप आर एस को सब्जेक्ट बनाइए तो ये आंसर आ जाएगा, दैट्स इट। तो ये था बच्चा आपका चैप्टर नंबर 4, जिसे हमने हमारे express revision में पहले ही कर लिया, 15 मिनट से पहले ही कर लिया। इसका नोट्स आपको हमारे ऐप पर मिल जाएगा, क्लास 24 डाउनलोड कर लीजिए। सैंपल पेपर भी आ चुका है बच्चा, अगर आप यूट्यूब से प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो कि बेहतरीन कंटेंट है इस चैनल पर, अगर आप यूट्यूब से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको जरूरत पड़ेगी सैंपल पेपर की। तो मैंने बहुत मेहनत करके बच्चा 10 ऐसे प्रेडिक्टेड सैंपल पेपर्स निकाले, ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है, उनमें से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में फंसेगा। बहुत ही मिनिमम प्राइस है, हार्डली 300 रुपीज में आपको फिजिक्स मिल जाएंगे, 10 sample paper with solution and थोड़ा सा अमाउंट और पे, पे करेंगे बच्चा, पाँच सौ रुपए में पूरा का पूरा physics chemistry zoology, physics chemistry, chemistry botany, botany बोल रहा हूँ, बायोलॉजी एंड आपका मैथ्स भी मिल जाएगा। ठीक है, कहां पर? हमारे ऐप पर, जो कि है class 24 ऐप। तो क्लास 24 ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए एंड इस, इस नंबर पर आप कॉल करके हमारे सैंपल पेपर के बारे में चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही मैं बता दूं, पेड बैचेस के अंदर जो, अ, हमारे एप्लीकेशन है क्लास 24, यहाँ पर मेरी बहुत जल्द ना एक जीरो से वापस बिगिनर लेवल के लिए क्रैश कोर्स आने वाला है, जिसमें मैं पढ़ाऊंगा। मेरे साथ और भी 2-3 टीचर्स होंगे जो आपको पूरी फिजिक्स, पूरी केमिस्ट्री, पूरा बायोलॉजी जीरो से करा देंगे विद इन 20 टू 30 डेज और बहुत ही मिनिमम प्राइस है बच्चा। तो आप इस नंबर पर संपर्क करके फटाफट पूछ लीजिए, जानकारी कर लीजिए, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स को हम लोग कैटर नहीं करते, बहुत ही स्मॉल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को ही पढ़ाते हैं ताकि सभी बच्चों तक पहुंच सके। वेल, बहुत बहुत शुक्रिया बच्चा, थैंक यू सो मच। मैं मिलता हूं आप लोगों से हमारे अगले वीडियो में। कमेंट एक्सपेक्ट कर रहा हूं एक प्यारा सा, क्योंकि वही मेरे लिए एनर्जी बूस्टर है। देखते हैं कौन-कौन बच्चा पार्टी अपने बाबा एसएसपी के लिए एक प्यारा सा कमेंट लिखता है एंड चैनल को शेयर भी करता है। We are very close to 1 million and this will help me a lot. बच्चा पार्टी जल्दी जल्दी 1 मिलियन तक पहुंचाइए परिवार को। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, love you all, take care, bye bye, जय हिंद।